नमस्कार दोस्तों देखो सीको स्टेडी में आप सभी लोग का स्वागत है दोस्तों यहाँ पर 25 जो है जीके के बहुत ही important questions लेके आए हैं जो की exam में आपके आते ही आते हैं इसमें से जरू-जरू question आप देखे हैंगे exam में आता है और बहुत सारे लोग इन questions को नहीं कर पात करते हैं और बहुत ही असान यह सभी questions है चलिए start करते हैं सबसे पहला number question एक क्रिसी वाले exam में आया था समानता जो है गाय की आयू कितनी होती है गाय की आयू समानता कितनी होती है 10 से लेकर के 14 वर्स 14 से लेकर के 18 वर्स 18 से 22 वर्स 22 से 26 वर्स बताइए जिन लोग को याद है कमेंट बॉक्स मताएं तो देखे गाय का जो समानता जो आयू होता है जीवन काल जो होता है वो हता है 18 से लेकर के 22 वर्स 18 से लेकर के 22 वर्स जिन लोग उने C answer क्या है बिलकुल right है एक number उनको मिल चुका है नेक्स्ट कोशन है भारत का रास्तिय फल क्या है भारत का रास्तिय फल क्या है ए सेव बी अम्रूद सी केला डी आम सबी लोग बताएं भारत का रास्तिय फल तो भारत का जो रास्तिय फल है वो है आम बिलकुल right आम जो है रास्तिय फल है भारत का याद रखिएगा बहुत important नेक्स्ट कोशन, अब ये बताइगा, वर्तमान मनुषे का वैस्वीक आँवसत जीवन काल क्या है? आपको बताना है, वर्तमान मनुषे का वैस्वीक आँवसत जीवन काल, 52 साल याणिकि 52 वर्स, 60 वर्स, 65 वर्स या 72 वर्स, देखते हैं किसका right answer ये सही होता है याद रखेगा वर्तमान मुल्स का जो वैस्विक जो है आउसत जीवन काल है वो है 72 वर्स इसमें क्या इंपोर्टेंट है इसमें वर्तमान के बत करें ठीक है इसमें 75 साल पुरूस का है, ठीक है, मेल का है, और यहाँ पर 69 यानि 79 साल फीमेल का महिलाओं का है, ठीक है, औसत जीवन काल, याद रखेंगे, बहुत important है, कोई नहीं बताएगा, next बात करेंगे, घरेलू मक्खी का जीवन काल कितने दिनों का होता है, गरेलू मक्खी का जीवन काल कितने दिनों का होता है, तो देखेंगे, यह लारवा और जोए अलग-अलग चरणों से होता हुआ, option number A में दिया है, 15 से 30 दिन, 35 से 35 दिन, 36 दिन C में है, और D में है आपका 40 दिन, तो देखेंगे, 15 से 30 दिन, option number A रैड एंसर हो जाएगा, option number A, गरेलू मक्खी का जीवन काल है, बताएगा किसका रैड एंसर था, नेक्स्ट बात करेंगे, सबसे ज़्यादा उम्र तक जीने वाला जानवर, यह तो सबको बता देना चाहिए, यह तो सबको बता देना चाहिए, सबसे ज़्यादा उम्र तक जीने वाला जानवर कौन सा है कच्चुवा है दोस्तों कच्चुवा ब्लू वेल कच्चुवा हाथी और जिराफ में बताना था कच्चुवा राइड एंसर होगा option number B आसा करते हैं सबका राइड एंसर हो गया होगा next question एक स्वस्त मनुस्य एक मिनेट में कितनी बार सांस लेता है सभी लोग को पता होना चाहिए definitely अगर आप जी रहें तो आपको पता तो रहना चाहिए कि एक स्वस्त मनुस्य जो है एक मिनेट में कितनी बार सांस लेता है option number A 15 से लेकर के 18 बार B 20 से लेकर के 23 बार C 25 से लेकर 28 बार D 27 से लेकर के 30 बार कितने बार सांस लेता है option number A 15 से लेकर के 18 बार जी आँ जोस्तो 15 से लेकर के 18 बार 16 से 18 बी कहते हैं लेकिट 15 से 18 ऑफशन के जाब से right answer होगा next question मनुस्य की खोपड़ी में कितनी हड़िया होती है सीर में बताइए कितनी हड़िया होती है मनुस्य की खोपड़ी में कितनी हड़िया होती है 25, 28, 31 और 33 याद रखेगा एक्जाम में कई बार यह आ चुका है 28 28, 28 मनुस्य की खोपड़ी में 28 हड़िया होती है next बात करेंगे सबसे भावक जानवर कौन होता है सबसे इमोशनल भावक जानवर कौन होता है बंदर, कुता, हाथी, घोड़ा कौन होता है तो सबसे भावक जानवर होता है हाथी याद रखेगा सबसे भावक जो जानवर होता है वो होता है हाथी option number C, right answer हो जाएगा next बात करें समानत महिलाओं का मासिक धर्म कितने आयू तक आता है मतलब कब तक ये खतम हो जाता है कब तक ये आता ही आपको बढ़ाना है समानत महिलाओं का मासिक धर्म कितने आयू तक आता है 45-55 40-50 35-40 33-38 बताइए तो ये जो आता है याद रखेगा 45-55 वर्स तक आता है स्वस्त मनुस्य में कितने लिटर रक्त या खून होता है 4-5 लिटर 5-6 लिटर 6-7 लिटर 1.25-6,5-7 लिटर बताएं याद रखिएगा ये होता है एक वयस की बात करें मनुस्य में जो है 5-6 लिटर रक्त होता है खून होता है अप्शन नमबर बी रड अंसर हो जाएगा नेक्स्ट बात करेंगे एक स्वस्त मनुस्य का ताप्मान होता है एक स्वस्त मनुस्यकारता अपमान क्या होता है 97.05 फॉरेन हैट 98.05 डिगरी फॉरेन हैट 99.05 डिगरी फॉरेन हैट और 96.05 डिगरी फॉरेन हैट दिखें, Celsius में भी पूछता है फॉरेन हैट में भी पूछता है तो option में फॉरेन हैट कर दिया है तो आप foreign height में बताएंगे साड़े संतानवे साड़े संतानवे degree foreign height option number A right answer हो जाएगा ठीक है next question next question है भारत का मुख्यमंत्री बनने की निउन्तम आयू क्या है भारत का मुख्यमंत्री बनने का जो है निउन्तम आयू क्या है 18 वर्स 21 वर्स 25 वर्स या 30 वर्स ये वर्स है दोस्तो ठीक है बताएए निउन्तम मुख्यमंत्री बनना है भारत का आमको बताएए तो ये है निउन्तम जो है 25 वर्स option of C right answer हो जाएगा 25 वर्स next है भारत का प्रधान मंत्री बनने का निउन्तम आयू क्या है सबी लोग बताएएगे भारत का प्रधान मंत्री बनने का निउन्तम आयू क्या है 21 वर्स 25 वर्स 30 वर्स या 35 वर्स बताएगे तो ये भी है दोस्तो अपका 25 वर्स option of B 25 वर्स option of B next है भारत का राष्टती बनने का निउन्तम आयू क्या है ये कोशन्स कई बार एक्जाम में आ चुके हैं इसलिए हमने इसको लिया है 21 वर्स 25 वर्स 35 वर्स या फिर अपका 45 वर्स सबी लोग बताएगे ये तो बहुत ही असान है कई बार आ चुके है C हो जाएगा 35 वर्स option number C 35 वर्स निउन्तम पूछा है नेक्स्ट कोशन है उत्तर प्रदेश का राजकी या पक्छी है उत्तर प्रदेश का राजकी या पक्छी कौन है मोर तोता बगुला या सारस बताएगे सभी लो याद रखेगा सारस है option number D option number D सारस जो है उत्तरपदिस का राजकिय पक्षी है नेक्स्ट बात करेंगे मानौ सरीर के मेरु दंड में कितनी हड़ियां होती है मानौ सरीर के मेरु दंड में यानि रीड की हड़ियां कितनी हड़ियां होती है रीड में कितनी हड़ियां होती है 28, 30, 35 या फिर 35 बताइए मानो सरीर के मेरुदंड में 35 हड़िया होती है 3-3 option number C रेडंसर हो जागा 35 हड़िया होती है next बात करेंगे मानो सरीर की सबसे छोटी हड़ि का नाम है मानो सरीर की सबसे छोटी हड़ि का नाम है सबसे छोटी हड़ि है कान की हड़ि उसको कहते हैं Fumar, Stepage, Osteage या Mandeval Stepage कहते हैं Optional B Stepage Next बात करेंगे Manonetre यानि आग की बात हो रही है कितने Megapixel का होता है Camera देखा होगा आपने Manonetre कितने Megapixel का होता है 320 MP 576 MP 674 MP या 1024 MP बताएंगे सभी लोग Manonetre या फिर जो आँख होता है वो होता है अपका 576 MP का 576 MP Optional B Red Encer हो जाएगा याद रखेगा Next बात करेंगे Exam में कई बार आचुका है Manonetre की सबसे लंबी हड़ी Manonetre की सबसे लंबी हड़ी जांग की हड़ी नाम है Femur Option नमर B Red Encer हो जाएगा Next question 6 रोग किस कारण होता है इसका कारण है Bacteria Option नमर A Bacteria Next question Samanta 906 में कितनी हड़ीया होती है 200 206 300 355 900 नवजाद सिसू में 270 से 300 के लगभग में हड़ीया होती है याद रखिएगा 300 Option नमर C Right Encer हो जाएगा ठीक है 300 Next question है नवजाद सिसू कितने छोटे बच्चे को कहते हैं बहुत ही important और 99% लोग नहीं बता पाएंगे नवजाद सिसू कितने छोटे बच्चे को कहते हैं जन्म से एक माह तक जन्म से दो माह तक जन्म से तीन माह तक या जन्म से छे माह तक बताएंगे सभी लोग याद रखिएगा नवजाद यानि कि नया जन्म नया जन्म लेने वाला यानि जन्म से एक माह तक अगर बच्चा आए तो नवजाद सिसू कहेंगे सिसू तो तीन महिने तक बच्चों को कहते हैं और अगर बात करें कानून के समक्ष तो बहुती बड़े वच्चों को भी याँ पर सिसू कहते हैं नेक्स्ट कोशन मनुस्य सरीर की सबसे बड़ी गरंती मनुस्य सरीर की सबसे बड़ी गरंती कौनसी है यक्रित लाग गरंती प्यूस गरंती या फिर व्रिक मनुष्य सरीर की सबसे बड़ी गरंती है यक्रित यक्रित ओप्शन नमबर A राइड एंसर हो जाएगा नेक्स्ट कोशन सेकेंड लाज्ट कोशन यह है हाथी के मुँँ में कितने दात होते हैं 26, 30, 32 या फिर 36 याद रखियेगा वैसे तु सबको याद है कि सिर्फ हाथी के दो ही दात होते हैं बाहर लेकिन यहापर होते हैं मुँ में इसके 26 दात होते हैं याद रखियेगा 26 दात होते हैं ओप्शन नमबर A राइड एंसर हो जाएगा नेक्स्ट और लास्ट कोशन है मच्छर के कितने दात होते हैं अन्तिम कोशन है 28, 32, 45 या फिर 47 मच्छर के 47 दात होते हैं दोस्तो कमेंट बाक्स में बताइगा कि आपने 25 कोशन में से कितने सारे कोशन का राइड एंसर सही जवाब दिया है आसे करते दोस्तों हमारा प्रयास हमारा वीडियो पसंद आओ वीडियो को अजीिक से दिक लाइक शिर्ट किज़ेगा आपका लाइक शेर और अच्छेचे कमेंटी हमें मोटिवेट करता आफ वीडियो पॉर्ट देखने के लिए अब सबी लोगों का फिर से बहुत बहुत ध झाल झाल